अब तक हम लोग सीख रहे हैं टैली के अंदर टीडीएस को। डिडक्टर टाइप को ही हम सीख रहे हैं, डिडक्टिव टाइप ये नहीं है, मैं आपको पहले बता देता हूँ। मनीष ने एफडी ओपन किया था दस लाख रुपए का। आइए जानते हैं सेकेंड वे। सेकेंड वे क्या है, फाइनेंशियल ईयर एंड हो गया है और अगर एफडी पीरियड कंप्लीट हो चुका है तो फिर उस टाइम पे कैसे हम एंट्री पास करेंगे टीडीएस की, वो दोनों एग्जाम्पल देखे थे। सेकेंड वे है कि आप यहाँ पर एफडी का पीरियड कंप्लीट ही नहीं कर रहे हो, कंटिन्यू रख रहे हो एफडी को। कंटिन्यू समझ में आया, आप उसे नेक्स्ट ईयर कंटिन्यू भर रहे हो तो ये एफडी पीरियड कंप्लीट नहीं है या आपका फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट नहीं है, तो ये सेकेंड मेथड है, कंटिन्यू रख रहे हैं तो ऐसे टाइम पे आप एफ सेवन यानी कि जनरल आप इसमें एंट्री कैसे पास करेंगे, मतलब उसकी एंट्री कैसे होगी, आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, मैं करते जाता हूँ, आप उसे नोट कर सकते हैं। पहले एग्जाम्पल में हमने क्या सीखा था ये एक बार चेक कीजिए। पहले एग्जाम्पल में हमने सीखा था, यहाँ पर आपके पास दिखाई दे रहा है एफडी पीरियड कंप्लीट है तो वो पूरा एफडी आपके अकाउंट में जमा हो जाएगा, जिसमें इंटरेस्ट के साथ आपको कैसे मिल रहा था आपको दिखाई दे रहा है। और इंटरेस्ट में यहाँ पर टीडीएस काटा गया था, लेकिन हमारा एफडी पीरियड कंप्लीट हो गया था, फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट नहीं हुआ था। तो फाइनेंशियल ईयर जब कंप्लीट होता है, सपोज उस टाइम पे एंट्री कैसे रहेगी, आपकी एफडी काटा गया था, आपका पहले एफडी पीरियड कंप्लीट हो गया है, दस लाख नौ हज़ार आपको मिल चुका है आपके बैंक में, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है दस लाख नौ हज़ार मिल रहा है। एंड आपका जो टीडीएस कट गया था रिसीवेबल, आप उसको कैसे पास करेंगे ये हमने यहाँ पर सीखा था। लेकिन आपने यहाँ पर एफडी कंटिन्यू रखी नेक्स्ट ईयर के लिए, आपने उसे विड्रॉ नहीं किया नेक्स्ट ईयर तक, मतलब आपको कंटिन्यू रखना है एफडी। तो यहाँ पर क्या करेंगे, खाली इंटरेस्ट रहेगा यूनियन बैंक के एफडी में और नौ हज़ार जमा होने हैं, क्योंकि आपने क्या किया एफडी कंटिन्यू किया तो नौ हज़ार रुपये आपके जमा होंगे। तो उसके लिए हम एक जीबी पास करेंगे, नौ हज़ार रुपये जमा होंगे, कैसे होंगे वो आपको मैं यहाँ पर दिखाऊंगा। फिर हमारे पास टीडीएस रिसीवेबल कितना रहेगा वो हम आपको दिखाएंगे। एक हज़ार रुपये रिसीवेबल है और टोटल इंटरेस्ट अर्न हमारा रहेगा कितना, दस हज़ार रुपये इंटरेस्ट हमें मिलता है। तो यहाँ पर Tally Prime में आ जाते हैं हम। यहाँ पर Tally Prime में आने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर वॉचर में आना है। आपको वॉचर दिख रहा है, वॉचर पर इंटर करेंगे तो यहाँ पर अभी रिसिप्ट वॉचर खुला है। आपको यहाँ पर क्या खोलना है, जनरल वॉचर खोलना है। तो जनरल वॉचर खोलने के लिए आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है एफ सेवन बटन। जैसे ही आप कीबोर्ड से एफ सेवन बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जनरल वॉचर खुल जाएगा। मैंने पिछले वीडियो में एक एंट्री पास किया था, सबसे पहले उसे मुझे डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए पेज अप बटन प्रेस करेंगे तो पीछे वाला एंट्री आपका आ जाएगा।
यहाँ पर देखिए आ चुका है, इसे मुझे डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, कीबोर्ड से अल्ट डी बटन प्रेस करेंगे। जैसे ही अल्ट डी बटन प्रेस करेंगे यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन आएगा, इंटर करेंगे तो यहाँ पर क्या हो गया, डिलीट हो चुका है। तो इस प्रकार से आप कोई भी वॉचर को डिलीट कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर हम डिलीट क्यों किए, क्योंकि आपको इस एंट्री के बारे में पता है। अभी हम नेक्स्ट एंट्री सीखेंगे। तो फिर से यहाँ पर हम जनरल खोल लेते हैं एफ सेवन से, और सबसे पहले जो यहाँ पर आपका डेबिट होगा वो होगा आपका यूनियन बैंक एफडी। तो यहाँ पर हम यूनियन बैंक एफडी को सिलेक्ट करेंगे। अमाउंट मेरा कितना है एफडी, वो है आपका नौ हज़ार रुपया। नौ हज़ार लिखेंगे, उसके बाद इंटर करेंगे। यहाँ पर आपका सी आर आ रहा है, मतलब क्रेडिट रिकॉर्ड आ रहा है, तो इसको हम लोग डी आर कर लेंगे, डेबिट, इंटर करेंगे और यहाँ पर डालेंगे टी डी एस रिसीवेबल, क्योंकि मुझे रिसीव हो रहा है, कितना रिसीव हो रहा है एक हज़ार, तो यहाँ पर हम एक हज़ार डाल देंगे। उसके बाद इंटर करेंगे। उसके बाद क्रेडिट में यहाँ पर हम डालेंगे इंटरेस्ट अर्न ऑन एफडी, डाल दिए। तो यहाँ पर देखिए दोनों साइड बराबर हो चुका है, डेबिट साइड भी और क्रेडिट साइड भी। मतलब पहले यहाँ पर मुझे कितना इंटरेस्ट अर्न हुआ, नौ हज़ार हुआ, मतलब एफडी से, और एक हज़ार रुपये आपका टीडीएस में कटा था तो वो भी आपका हो गया, तो दोनों मिला के आपका दस हज़ार हुआ। तो इस प्रकार से आप एंट्री कर सकते हैं, इसे एडजस्टमेंट एंट्री कहते हैं। एफडी पीरियड कंटिन्यू करने पर एफडी में ही इंटरेस्ट जमा होता है। पहले वो हमने बैंक में देखा था, अब वो एफडी में जमा होगा। इस तरह से ये एंट्री होती है। डेफिनेटली आपको यहाँ पर ये बात समझ में आई होगी। अभी हम यहाँ पर इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेते हैं, इंटर इंटर करेंगे या फिर आप कंट्रोल ए से भी एक्सेप्ट करा सकते हैं। You will get refund when you are not eligible to pay tax. अगर आप टैक्स पे करने के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं तो आपको रिफंड मिलेगा, तो आप इस एंट्री को रिसिप्ट में पास करेंगे। अगर आपको एक्सेस पे करना है तो आप पेमेंट में पे करेंगे। तो यहाँ पर रिफंड मिलने वाला मतलब क्या होता है कि आपकी टैक्स लायबिलिटी, मतलब आपकी जो भी इनकम है वो टैक्स के क्राइटेरिया में आती है। तो मैंने आपको बताया था कि आपकी इनकम, सपोज इनकम स्लैब आपको पता है, जो इनकम टैक्स का स्लैब रहता है, अगर आपकी ढाई लाख सैलरी है तो आपका टैक्स जीरो रहेगा। यदि आपकी सैलरी सात लाख तक है तो भी आपको कुछ पे नहीं करना है, क्योंकि वो आपको रिबेट मिलता है, मतलब छोड़ दिया जाता है सात लाख तक। उसके बाद यदि आपका टैक्स आता है, मतलब उससे ज़्यादा आप सैलरी इनकम करते हैं तो उस पर आपको टैक्स लगेगा। मैंने आपको पिछले पार्ट में समझाया था वो अगर आप सात लाख के ऊपर इनकम जा रहा है, यदि आपका सात लाख के ऊपर इनकम जा रहा है तो वहाँ पे जो भी टैक्स लायबिलिटी आपकी बनती है, सपोज़ आपका पचास हज़ार इनकम जा रहा है और पचास हज़ार पे आपको दस परसेंट के हिसाब से पाँच हज़ार बन रहा है। टैक्स अभी एग्जाम्पल ले रहे हैं, पाँच हज़ार जो आपका बन रहा है तो ये आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पे करना होगा। तो अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी पाँच हज़ार बनती है तो आपने एक हज़ार रुपये ऑलरेडी पे किए हैं टीडीएस रिसीवेबल, जो एक हज़ार रुपये ऑलरेडी आपके इसमें डिडक्ट हो गया है एफडी के इंटरेस्ट से, तो वो एक हज़ार रुपये माइनस हो जाएंगे। अब आपको चार हज़ार भरने होंगे उस केस में। लेकिन यहाँ पर हमने लिया है कि अगर आप टैक्स पे करने के लिए एलिजिबल नहीं है, एक हज़ार रुपये आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन उसके साथ साथ हज़ार रुपये का इंटरेस्ट भी मिलेगा, जो कि आपका इनडायरेक्ट इनकम के अंडर ग्रुप में आता है। अदर इंटरेस्ट अर्न में डालेंगे, क्योंकि इतने दिन से वो अमाउंट जो डिडक्ट हो गया है ना, आपके एफडी के इंटरेस्ट में से जो टैक्स लगा था, एफडी के इंटरेस्ट में जो बैंक ने काटा था आपका, तो एक हज़ार रुपये जो गवर्नमेंट के पास जमा थे टैक्स, वो आपको रिफंड होने वाला है। और टैक्स रिफंड होते समय आपको एक हज़ार रुपये मिलेंगे ही, पर उसके ऊपर भी आपको इंटरेस्ट मिलेगा और साठ रुपये भी इंटरेस्ट मिलेगा और साठ रुपये इंटरेस्ट मिलेगा। ये मैंने एग्जांपल लिया है, मान लीजिए कि आपको साठ रुपये उस पर इंटरेस्ट मिल रहा है, तो आपका वो जो भी है इंटरेस्ट के साथ कैलकुलेशन देगा। जो उनका पीरियड रहता है उन पीरियड पे कैलकुलेशन करेंगे कि आपका टैक्स कभी डिडक्ट हुआ है और उस पर कितना छः महीने हो गए, तो छः महीने के हिसाब से आपको मिलेगा, या फिर जितना भी महीना होगा उस हिसाब से आपको मिलेगा इंटरेस्ट, उसके हिसाब से आपको वो अमाउंट मिल जाएगा। तो ओके, तो एक हज़ार आपको मिलने वाला है, एक हज़ार रुपये टीडीएस रिसीवेबल एंड लाइक यहाँ पे आपको टोटल मिलेगा one thousand sixty, right, one thousand sixty amount मिलेगा। यहाँ पे एक्चुअली क्रेडिट टीडीएस रिसीवेबल रहेगा, क्रेडिट ही रहेगा, इंटरेस्ट अर्न ये भी क्रेडिट ही रहेगा। और नीचे यूनियन बैंक यहाँ पर आएंगे, वन थाउजेंड सिक्सटी रुपीज़ आपको मिलने वाला है, तो हम इस एंट्री को रिसिप्ट में पास करेंगे।
आपको आपकी टैक्स लायबिलिटी नहीं बनती है तो रिसिप्ट वाचर में जाना है और आपको टीडीएस रिसीवेबल की एंट्री करनी है। तो यहाँ पर अभी हम लोग आ जाते हैं टैली प्राइम। टैली प्राइम में आने के बाद यहाँ पर रिसिप्ट खोलना है, तो रिसिप्ट अभी हम लोग खोल लेते हैं। रिसिप्ट का शॉर्टकट की होता है एफ सिक्स बटन। रिसिप्ट खोलने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर क्रेडिट में टीडीएस रिसीवेबल रखना है, तो यहाँ पे हम टीडीएस रिसीवेबल रखते हैं। अमाउंट आपको पता है कितना है, एक हज़ार, तो यहाँ पर हम एक हज़ार डाल देते हैं। उसके बाद इंटर करेंगे। यहाँ पर आपको फिर से क्रेडिट ही रखना है, तो यहाँ पर हम सी आर कर लेते हैं, इंटर करेंगे। यहाँ पर एक नया लेजर तैयार करेंगे अदर इंटरेस्ट अर्न के नाम से। तो यहाँ पर हम क्रिएट में आएंगे या फिर कीबोर्ड से अल्ट सी बटन प्रेस कर सकते हैं। अदर इंटरेस्ट अर्न रखने के बाद आपको यहाँ पर इनडायरेक्ट इनकम्स रखना है। उसके बाद बाकी किसी को कुछ नहीं करना है, स्किप करेंगे, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे। और कितना आपको इंटरेस्ट आया है, साठ रुपया आया है, तो यहाँ पे हम साठ रुपया डाल देते हैं, इंटर करते हैं। उसके बाद ये कहाँ पर जाके जमा होगा, तो आपका यूनियन बैंक में जमा होगा। तो यहाँ पे हम डेबिट में यूनियन बैंक डाल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोनों साइड बराबर हो चुका है, डेबिट और क्रेडिट साइड। इसको हम यहाँ पर एंट्री कर लेते हैं। तो इस प्रकार से आप इसका एंट्री पास कर सकते हैं। अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी नहीं बनती है तो आपको ये पूरा का पूरा पैसा इंटरेस्ट के साथ मिलेगा और इस तरह से ये एंट्री यहाँ पर हो जाती है। लेकिन अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी बनती है तो ये होगा आपका पेमेंट में। If you are tax liability is rupees fifteen thousand is rupees one thousand five hundred, so let us make entry against tax liability. तो ये आपको पेमेंट में करना पड़ेगा उतना अमाउंट, राइट। अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी बनती है तो वो ऊपर का अमाउंट पे करना पड़ेगा। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को तो सेल्फ असेसमेंट टैक्स के अंदर एंट्री पास करेंगे, एंट्री पास करके पे कर सकते हैं। ये सेल्फ असेसमेंट मैंने आपको समझाया था। सेल्फ असेसमेंट मतलब खुद ही टैक्स पे करना, मतलब खुद ही टैक्स पे करना, राइट। तो फिलहाल आपको ये समझ में आया होगा। ये एंट्री हो गई। अगर आपका नहीं बनता है तो मैं इस एंट्री को एक्सेप्ट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अगर उस एंट्री में मैं एक्सेप्ट करता हूँ तो मैं यहाँ पे पेमेंट वाली नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि उसमें से कोई एक ही होगा, या तो रिसिप्ट का होगा या पेमेंट का होगा। अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी नहीं बनती है तो आपको पैसा रिफंड मिलने वाला है। टैक्स लायबिलिटी यदि बनती है तो आपका अमाउंट एडजस्ट होने वाला है। जो एक हज़ार रुपये आपके ऑलरेडी आपके इनकम में से क्रेडिट हो चुके हैं वो एडजस्ट होने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लेजर बनाएंगे, तो इसको हम बैक कर लेते हैं, इसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे।
स्केप से हम बैक करेंगे, फिर से वॉचर में आ जाएंगे और यहाँ पर अभी हम लोग खोल लेंगे पेमेंट। पेमेंट खोलने के लिए क्या करना होगा, एफ फाइव प्रेस करेंगे, पेमेंट खुल जाएगा। या तो आप रिसिप्ट में करिए या पेमेंट में करिए। तो रिसिप्ट वाला भी हम लोग किए नहीं है, यहाँ पे पेमेंट वाला करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम डेबिट में इनकम टैक्स पे बनाएंगे एक नया लेजर। तो क्रिएट में आएंगे, यहाँ पे लिख देंगे income tax pay. Income tax pay लिखने के बाद आपको इसका under group duties and taxes रखना है। मैंने आपको बहुत सारा अंडर ग्रुप बताया है और बहुत सारा लेजर भी बनाने बताया है, छोटा छोटा लेजर है, आपको ये सारी चीज़ें को याद रखना है ध्यान से। तो इस लेजर को अभी हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर डेबिट में अमाउंट डालेंगे, कितना अमाउंट था पंद्रह सौ, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इंटर करेंगे। यहाँ पर क्रेडिट में आपका टीडीएस रिसीवेबल रहेगा, तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं टीडीएस रिसीवेबल। उसके बाद यहाँ पर पंद्रह सौ आ रहा है, बट मेरा टैक्स कितना डिडक्ट हुआ था एक हज़ार, तो यहाँ पर हम एक हज़ार डालेंगे, इंटर करेंगे। बाकी का जो पाँच सौ बचा वो हम यहाँ पर बैंक से दे देंगे, जो कि हमारा यूनियन बैंक अकाउंट है। यहाँ पर आप देखिए कि आपका निगेटिव में आ रहा है क्योंकि हमारे बैंक में अभी कोई पैसा नहीं है। तो इस प्रकार से हम एंट्री कर सकते हैं। यदि आपका टैक्स लायबिलिटी नहीं बनता है तो आप रिसिप्ट में एंट्री करेंगे और यदि बनता है तो आप उन्हें पेमेंट कर देंगे। तो आपको समझ में आया कैसे एडजस्टमेंट एंट्री करेंगे, टैक्स लायबिलिटी क्या होता है, और हम लोग जो एंट्री कर रहे हैं ये आपका डिडक्टिव वाला है। यदि आपको डिडक्टर सीखना है तो हम नेक्स्ट पार्ट में डिडक्टर पे डिस्कस करेंगे और जानेंगे कैसे हम लोग डिडक्टर का एंट्री पास करेंगे। तो थैंक यू।